हेलो फ्रेंड, आपके अपने study channel focus on study पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपके लिए स्वामी ब्रह्मानंद जी के बारे में बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आए हैं। वो कौन थे, उनके बचपन का नाम क्या था, उनके माता पिता का नाम क्या था और उनका जीवन कैसा था। तो हम स्वामी ब्रह्मानंद जी के बारे में बहुत अच्छे क्वेश्चन लेकर आए हैं। हमें विश्वास है कि आपको यह वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। दोस्तों, जिसमें पहला क्वेश्चन है, कह रहा है कि स्वामी ब्रह्मानंद का जन्म कब हुआ था? तो इनका जन्म हुआ था चार दिसंबर अठारह सौ चौरानवे ईस्वी को। दोस्तों उत्तर प्रदेश राज्य के हमीरपुर जिला में जो राठ कस्बा है उसमें स्वामी ब्रह्मानंद जी का एक विद्यालय या कॉलेज चल रहा है, जिसमें जिसमें B N B inter college और B N B degree college दोनों चल रहे हैं। तो इन्होंने अपने शिक्षा के उस शिक्षा को ऊपर ले जाने के लिए इन्होंने अपना योगदान दिया है। अगला दूसरा क्वेश्चन है, स्वामी ब्रह्मानंद का जन्म कहाँ हुआ था? दोस्तों, इनका जन्म हुआ था उत्तर प्रदेश हम हमीरपुर के ग्राम बरहरा में इनका जन्म हुआ था। स्वामी ब्रह्मानंद के पिता का नाम क्या था? तो इनके पिता का नाम था माता दीन और फिर इन्हें कहा जाता था लाडरे महतो। अगला है, स्वामी ब्रह्मानंद की माता का नाम क्या था? तो इनकी माता का नाम यशोदा देवी था। स्वामी ब्रह्मानंद के पिता के पिता अर्थात इनके बब्बा का नाम क्या था या बाबा का नाम क्या था? तो इनके बाबा का नाम था गंगाधर। स्वामी ब्रह्मानंद का बचपन का नाम क्या था? तो इनके बचपन का नाम था शिवदयाल। अगला है, स्वामी ब्रह्मानंद की दादी का नाम क्या था? तो इनकी दादी का नाम था लाडली बाई। स्वामी ब्रह्मानंद बचपन से ही क्या नहीं मानते थे? तो ये छुआछूत को बिल्कुल नहीं मानते थे, ये इनकी बचपन से ही आदत थी। स्वामी ब्रह्मानंद की शिक्षा क्या थी? तो माता व पिता के मोहबस, ये तनक पड़े तो हर से जाए, अधिक पड़े तो घर से जाए के कारण ये प्राइमरी और बेसिक बेसिक तक पढ़े लिखे थे। अगला है, स्वामी ब्रह्मानंद का विवाह किस आयु में हो गया था? तो इनकी चौदह वर्ष की उम्र में इनका विवाह हो गया था। स्वामी ब्रह्मानंद की पत्नी का नाम क्या था? तो इनकी पत्नी का नाम राधाबाई था। अगला है दोस्तों, अगला क्वेश्चन, स्वामी ब्रह्मानंद को किस कार्य का शौक था? तो इन्हें कसरत, कुश्ती और सामाजिक कार्य का बहुत शौक था। स्वामी ब्रह्मानंद ने अपना नाम कहाँ बदला है? तो हर की पैड़ी हरिद्वार में इन्होंने अपना नाम बदला है। स्वामी ब्रह्मानंद किसके विरोधी थे? तो ये वेश्या नृत्य, विवाह के अवसर पर फूल फूलबाद, आतिशबाजी और मृतक भोज के बहुत विरोधी थे।
अगला है, स्वामी ब्रह्मानंद की पुत्री और पुत्र का नाम क्या था? तो इनकी पुत्री का नाम था श्याम कुमार और पुत्र का नाम ब्रजलाल था। स्वामी ब्रह्मानंद ने संन्यास किस आयु में लिया? तो 24 वर्ष की आयु में इन्होंने संन्यास ले लिया था। स्वामी ब्रह्मानंद ने भारत भ्रमण कब किया था? तो मार्च 1920 में इन्होंने भारत भ्रमण किया था। अगला क्वेश्चन है, स्वामी ब्रह्मानंद की पंजाब में किस पंजाब में किससे संपर्क हुआ? तो केशवानंद जी से इन्होंने पंजाब में संपर्क किया था। स्वामी ब्रह्मानंद जी ने महात्मा गांधी के दर्शन कहाँ किए थे? तो पंजाब के भटिया की सभा में इन्होंने महात्मा गांधी जी के दर्शन किए थे। स्वामी ब्रह्मानंद से महात्मा गांधी ने क्या कहा था? तो उन्होंने कहा था, यदि आप सरीखे सौ संन्यासी मिल जाए तो देश शीघ्र ही आज़ाद हो सकता है। अगला है, स्वामी ब्रह्मानंद महर्षि दयानंद सरस्वती के जन्म शताब्दी समारोह में कब और कहाँ शामिल हुए थे? तो ये सन 1924 में मथुरा में शामिल हुए थे। स्वामी ब्रह्मानंद जी के, जी ने ग्वालियर में किसके वहाँ भोजन किया था जिससे हिंदुओं ने घोर विरोध किया था? तो इन्होंने ग्वालियर में मुसलमान के घर में भोजन ग्रहण कर लिया था, जिससे हिंदुओं ने घोर विरोध किया था। दोस्तों, ये छुआछूत को बिल्कुल भी नहीं मानते थे, इन्होंने इसलिए कारण वहाँ पर भोजन ग्रहण किया था। अगला, स्वामी जी को किस बात की पीड़ा थी? उच्च शिक्षा की इन्हें पीड़ा थी। अगला, स्वामी ब्रह्मानंद ब्रह्मानंद जी को किस जगह लोधियों की सभा में सर्वसम्मति से सभापति चुना गया? तो कानपुर में इन्हें इन्हों इन्हें को सभापति चुना गया। स्वामी ब्रह्मानंद जी ने लोधी समाज में सुधार के लिए कहाँ कहाँ पहली सभा की? तो बरहरा में, चरखारी और राठ में इन्होंने सभाएँ की। अगला है, स्वामी ब्रह्मानंद किस आंदोलन के तहत जेल गए? तो ये 1930 में नमक कानून तोड़ने के आंदोलन में जेल भी गए थे। अगला है, स्वामी ब्रह्मानंद ने विद्यालय स्थापना के प्रयास किस सन में, किस जगह पर और किसके सहयोग से किया था? तो इन्होंने सन 1931 में एटोरा में स्वामी सर्वानंद के सहयोग से इन्होंने किया था। अगला है, राठ के विद्यालय का शिलान्यास कब हुआ? तो उनतीस मई उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी में राठ के विद्यालय का इन्होंने शिलान्यास किया था। अगला है, लोधी महासभा के प्रथम अध्यक्ष स्वामी ब्रह्मानंद ने 1960 की वार्षिक अधिवेशन कहाँ पर किया? तो इन्होंने हैदराबाद में किया था।
स्वामी ब्रह्मानंद किस सन में किस दल से सांसद बने थे? तो उन्नीस सौ सड़सठ में जनसंघ से सांसद बने थे। जनसंघ में स्वामी ब्रह्मानंद जी ने क्यों त्याग पत्र दिया? तो इन्होंने बैंक के राष्ट्रीयकरण के पक्षधर से जनसंघ के जनसंघ इसके विरोध में थी, इसी मामले को लेकर इन्होंने त्याग पत्र दिया था। अगला है, बैंकों के राष्ट्रीयकरण के पक्षधर थे सॉरी, अगला अट्ठाईसवां क्वेश्चन है, स्वामी ब्रह्मानंद जी ने आमंत्रण पर राष्ट्र कौन आया था? तो 1970 में प्रधान प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी और राष्ट्रपति वी वी गिरी राठ आए थे। अगला उनतीसवां क्वेश्चन है, स्वामी ब्रह्मानंद जी किन ग्रंथों को फूंक देने को कहा था? तो उन ग्रंथों को जिनमें लिखा था लोड़ गवार शूद्र पशु नारी ये सब ताड़ान के अधिकारी। वह पूजी विप्र शिल गुण छीना नहीं नहीं क्या कहते क्षुद्र गुण ज्ञान प्रवीणा। इस, इसी कारण इन्होंने उस ग्रंथ को फूंक देने को कहा था। अगला तीसवा क्वेश्चन है, स्वामी ब्रह्मानंद जी ने 17 मार्च उन्नीस सौ बहत्तर में संसद में अपने भाषण में कहा था। क्या कहा था? तो इन्होंने कहा था, मैं तो परेशान हूँ यह देखकर कि आज आज़ादी मिली 25 वर्ष हो गए, लेकिन बसोर ही बसोर ही रहा यही बना तो मेहतर मेहतर ही। इन्होंने ऐसा ही कहा था। अगला है, स्वामी जी संसद में किसके लिए अधिकतर प्रश्न करते थे? तो ये समाज के उपेक्षित व शोधित शोषित लोगों के लिए प्रश्न करते थे। अगला क्वेश्चन है, बत्तीसवां क्वेश्चन कह रहा है कि स्वामी ब्रह्मानंद ने 15 जुलाई उन्नीस सौ बहत्तर में संसद में दलित समाज के लिए बहस में क्या कहा था? तो इन्होंने कहा था, मुझे यह बताने कि देश में कितने राज्यपाल व मुख्यमंत्री हरिजन हैं, कितने मंत्री हैं, सिर्फ 25 साल में 15 परसेंट लोग का बोलबाला है। अगला है, स्वामी स्वामी जी का क्या सपना था? तो इन्हें इनका सपना था देश में पंद्रह से परसेंट से अधिक शिक्षित पचासी परसेंट के लोग हों, पंद्रह परसेंट से अधिक राजनीतिक पचासी परसेंट के लोग हों। अगला पैंतीसवां क्वेश्चन है, स्वामी ब्रह्मानंद ने पचासी परसेंट समाज को किससे खतरा बताया था? तो इन्होंने कहा था पंद्रह परसेंट हिंदुओं के ठेकेदारों से खतरा बताया था। अगला, स्वामी ब्रह्मानंद जी की अंतिम इच्छा क्या थी? तो इनकी अंतिम इच्छा थी, मेरे वंशज जो मेरे लहू पढ़ लिख कर सियासत पर भारी हों और पंद्रह परसेंट का दबाकर रखें, जिससे देश में पचासी परसेंट लोग सुरक्षित रहें।
अगला क्वेश्चन है, सैंतीसवां क्वेश्चन कह रहा है कि स्वामी ब्रह्मानंद ने अपने हाथ से क्या नहीं छुआ? तो रुपए, पैसे और धन दौलत का कभी इन्होंने अपने हाथ से नहीं छुआ था, ऐसा सुना जा रहा है या ऐसा कहते हैं। अगला है, स्वामी ब्रह्मानंद जी ने तेईस तारीख आठवां महीना उन्नीस सौ तिहत्तर में क्या कहा था? तो इन्होंने कहा था, पंद्रह परसेंट लोग मुझे नहीं मानते क्योंकि मैं पिछड़ी जाति के किसान घर से हूँ, यदि मैं ब्राह्मण होता तो मुझे मानते। अगला थर्टी नाइन क्वेश्चन कह रहा उनतालीसवां क्वेश्चन, स्वामी ब्रह्मानंद जी किसकी अवहेलना करते थे? तो ये करते थे लौण, आडंबर, अन्याय, भ्रष्टाचार की अवहेलना करते थे। अगला क्वेश्चन है, स्वामी ब्रह्मानंद जी संसदीय कार्यालय कार्यकाल में किस किस समिति के सलाहकार रहे? तो ये रेलवे बोर्ड, सिंचाई, कृषि आदि समिति के सलाहकार रहे हैं। स्वामी ब्रह्मानंद अंतिम क्या मांग थी? इनकी अंतिम मांग थी बुंदेलखंड को प्रदेश बनाने की। अगला फोर्टी टू क्वेश्चन, बयालीसवां क्वेश्चन है, स्वामी ब्रह्मानंद जी किस जाति से थे? तो ये लोधी जाति के थे। स्वामी ब्रह्मानंद जी को किसकी चिंता नहीं थी? तो घर, परिवार, बेटा, बेटी, धन दौलत की चिंता नहीं थी इनको। अगला चौवालीसवां क्वेश्चन है, स्वामी ब्रह्मानंद जी पर क्या कोई किसी प्रकार के आरोप हैं? तो राम पर आरोप थे, कृष्ण पर आरोप थे, किंतु स्वामी जी पर किसी प्रकार का आरोप नहीं था। अगला है अगला है क्वेश्चन कह रहा है कि पैंतालीसवां कह रहा है कि पूज्य स्वामी ब्रह्मानंद जी मानवों की दुनिया से अनश्रव की ओर कब प्रस्थान, मतलब इनके देहांत कब हो गया था? तो इनका देहांत हुआ था तेरह सितंबर उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी को। दोस्तों, अगर हमारी जानकारी स्वामी ब्रह्मानंद के बारे में अच्छी लगी तो आप हमारी वीडियो को लाइक करें। दोस्तों, हमारे चैनल फोकस ऑन स्टडी पर आप सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी दबाएं, जिससे हम जो भी नई वीडियो अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। और दोस्तों, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों।